हेलो एवरीवन, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम सभी बच्चों को। कैसे हो आप सभी? तो गाइज आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल DefenceWale पर। आफ्टर लॉन्ग टाइम गाइज, कुछ दिनों बाद हम पधारे हैं। कुछ एक प्रॉब्लम चल रही है जिस वजह से मैं क्लासेस रेगुलर नहीं ले पा रहा हूँ, लेकिन अभी पूरी कोशिश रहेगी कि डेली आपको यूट्यूब पे क्लास मिले। तो manjul tyagi book का सॉल्यूशन कर रहे थे, चैप्टर चल रहा था हमारा PERMUTATION AND COMBINATION। तो नेक्स्ट है मेरा पार्ट नंबर सेकंड है गाइस। तो स्टार्ट करते हैं पार्ट नंबर टू को। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी तक हम ऑलरेडी कर चुके थे, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन से स्टार्ट करते हैं। ये कहता है एक पॉलीगॉन है जिसके अंदर डायगोनल्स कितने हैं, बीस डायगोनल्स हैं। Then what is the number of side, तो उसके अंदर नंबर ऑफ साइड्स पूछी थी। तो देखो guys, number of diagonal, number of diagonal का फॉर्मूला क्या था भैया, एन एन माइनस में थ्री डिवाइड बाय टू। अब नंबर ऑफ डायगोनल तो हमने ट्वेंटी दिए हुए हैं, तो एन एन माइनस में थ्री डिवाइड बाय टू, इधर टू इधर मल्टीप्लाई में कर दो तो चालीस बराबर क्या है, एन एन माइनस में थ्री। तो एन की वैल्यू निकालनी है, तो क्यों ना ऑप्शन की हेल्प से किया जाए। तो कौन सा ऑप्शन पुट करें, डी ऑप्शन पुट करके देखो, एन की वैल्यू एट पुट करते हैं, तो एट यहाँ एट माइनस में थ्री फाइव, आठ पांच कितना होता है चालीस। तो डी ऑप्शन इसको सेटिस्फाई कर रहा है, इसका मतलब एन इज इक्वल टू कितना है, एट है भैया। चलो आगे वाले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू ये कहता है कि what is the number of five digit number found with this without any repetition of digit. ठीक है, अपने को कितने डिजिट का नंबर बनाना है, पांच डिजिट का, तो पांच बॉक्स बना लेते हैं। ठीक है, बना लिया। Using the digit, in digits का यूज करना और रिपीटेशन आपको अलाउड नहीं है। डिजिट्स कौन सी गिवन है, जीरो वन टू थ्री और फोर। देखो मेरे भाई, यहाँ पे जीरो नहीं आ सकता क्योंकि अगर यहाँ जीरो रख दिया तो फिर फोर डिजिट का नंबर हो जाएगा, तो यहाँ जीरो नहीं आ सकता, तो जीरो के अलावा वन टू थ्री फोर कोई भी नंबर आ सकता है, तो इसके लिए फोर चॉइस। मान लो वन यूज कर लिया तो ये तीन नंबर बच गया, अब ये जीरो बच गया, यहाँ पे तो जीरो आ सकता है, तो इसके लिए भी फोर चॉइस। मान लो जीरो यूज कर लिया, फिर बचे कितने, तीन, तो इसके लिए तीन चॉइस। सिमिलरली इसके लिए दो चॉइस और इसके लिए बचा एक। अब कर दो इनकी मल्टीप्लाई, ठीक है, सोलह और इनकी करेंगे छह, सोलह छके छियानवे, ऑप्शन कितना सी, क्या करेक्ट आंसर भैया। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री। ये कहता है कि एन पी थ्री प्लस में एन सी एन माइनस में two is equal to fourteen N है, then N is equal to, N की वैल्यू निकालनी है, दो तरीके से कर सकते हो। एक तो ये है कि जो ऑप्शन इसको सेटिस्फाई करेगा वही आपका आंसर है, ठीक है ना, एक तरीके से। दूसरा फॉर्मूला यूज कर लो, एन पी थ्री का फॉर्मूला क्या होगा, N factorial divide by N minus में थ्री का फैक्टोरियल प्लस में N C N minus two का फॉर्मूला क्या होगा, N factorial divide by N minus में टू का फैक्टोरियल, और इसमें से इसको माइनस करोगे तो टू आएगा, तो एन माइनस में आर होता है, तो एन माइनस आर मतलब two factorial is equal to में फोर्टीन।
ठीक है, अब देखो यहाँ से मैं इसको लिख लेता हूँ एन फैक्टोरियल डिवाइड बाय, इसको मैं लिख सकता हूँ एन माइनस में थ्री का फैक्टोरियल प्लस में ये हो जाएगा एन फैक्टोरियल डिवाइड बाय, ये टू फैक्टोरियल की वैल्यू टू होगी, एन माइनस टू को हम लिख सकते हैं एन माइनस टू इंटू में एन माइनस में थ्री का फैक्टोरियल इज इक्वल टू में फोर्टीन एन। कॉमन क्या है भैया, एन फैक्टोरियल और एन माइनस में थ्री का फैक्टोरियल कॉमन है, यहाँ बचेगा वन प्लस में, यहाँ बचेगा वन अपॉन में टू एन माइनस में टू इज इक्वल टू में फोर्टीन एन। ओके, तो अब यहाँ पे इसको क्या करना है, अपने को सिंप्लीफाई करना है। थोड़ा सा एक काम और कर लेते हैं हम, क्या काम कर लेते हैं भाई, देखो ये जो एन फैक्टोरियल है इसको भी मैं लिख सकता हूँ ना एन एन माइनस में वन एन माइनस में टू इंटू में एन माइनस में थ्री का फैक्टोरियल लिख सकते हैं ना। डिवाइड में क्या है इसके एन माइनस में थ्री का फैक्टोरियल, तो ये इससे कैंसिल हो जाएगा। अब इसकी प्रोडक्ट जब वन से करेंगे तो ये आएगा एन एन माइनस में वन एन माइनस में टू, फिर प्लस में इसकी प्रोडक्ट जब इसके साथ करेंगे मतलब इस रिजल्ट की, तो एन माइनस टू से एन माइनस टू कैंसिल, तो एन एन माइनस में वन आएगा, डिवाइड बाय टू आएगा इज इक्वल टू में फोर्टीन है। अब ऑप्शन की हेल्प से कर लो, जो ऑप्शन सेटिस्फाई करेगा वही आंसर हो जाएगा। कर लोगे भाई, इतना तो कर ही सकते यार, ऐसे मत करो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ गया मैं। क्वेश्चन क्या बोलता है जरा देखो, question number thirty four, how many even number of three different digit can be formed using the digit this repetition is not allowed. कितने डिजिट का नंबर बनाना है, थ्री डिजिट का, और वो भी कौन सा, इवन। अब इवन नंबर कौन सा होता है, जिसका यूनिट डिजिट आपका इवन हो, तो ये आपका इवन होना चाहिए, मतलब यहाँ two four six eight zero ये आना चाहिए, लेकिन गिवन डिजिट्स में जीरो तो है नहीं, इसको जीरो को छोड़ दो, तो टू फोर सिक्स और एट चारों में से कोई भी डिजिट यहाँ यूज कर सकता हूं तभी इवन बनेगा। तो इस बॉक्स के लिए फोर चॉइस। मान लो कोई भी एक नंबर यूज कर लिया, मान लो टू यूज कर लिया, अब पीछे बचा क्या, वन एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, ये आठ नंबर बच गए। तो इस बॉक्स में से आठ में से कोई भी नंबर आएगा। फिर एक नंबर यहाँ आ गया तो यहाँ क्या बचेगा, सेवन, तो सात नंबर बच गए, तो कोई भी सात नंबर आएंगे। अब कर दो मल्टीप्लाई, ठीक है, आठ चौके बत्तीस गुना में सात, तो ये गया एक पे और इक्कीस और दो बाईस, दो सौ चौबीस आ गया भैया। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी फाइव, ये कहते हैं how many way three letters can be posted in four letter boxes. Okay, if all the letter are not posted in the same letter box. अच्छा, सारे के सारे एक ही लेटर बॉक्स में नहीं होने चाहिए। चलो एक सबसे पहले एक काम करते हैं, टोटल कितने वे से कर सकता हूं, टोटल वे निकालते हैं जिसमें सारे के सारे एक एक लेटर के बॉक्स के अंदर भी हो सकते हैं, अलग अलग लेटर बॉक्स में भी हो सकते हैं, सभी के सभी। तो मैंने आपको बताया था कि जब भी ऐसा क्वेश्चन है, कितने लेटर्स हैं, तीन लेटर है, बॉक्स कितने हैं, चार, तो लेटर बॉक्स कितने, चार, चार की पावर कितना, तीन।
सिंपल। तो ये तो कितना आ गया, चौसठ आ गया। अब देखो लेटर बॉक्स कितने हैं, चार। तीनों लेटर हो सकता है मैं पहले बॉक्स में दे दूं तो एक वे तो ये हो गया, हो सकता है तीनों के तीनों दूसरे में दे दूं, एक भी हो गया, तीसरे में दे दूं, हो सकता है ये हो सकता दूं, तो मतलब टोटल इनको ऐड करता हूं तो चार वे, चार वे ऐसे बनते हैं कि चारों के मतलब तीनों के तीनों लेटर एक ही बॉक्स में हो, तो चार वे बनेंगे ना। हो सकता है letter L one, L one मतलब लेटर बॉक्स वन, पहला जो लेटर बॉक्स है तीनों के तीनों लेटर और इस पहले लेटर बॉक्स के अंदर आ जाए, तो सारे के सारे एक ही सेम ही लेटर बॉक्स में हो गए ना। तो एक केस ये, दूसरा इसके लिए, तीसरा इसके लिए और चौथा इसके लिए, तो टोटल चार वे ऐसे बनेंगे जिनमें आपके पास सारे के सारे लेटर सेम लेटर बॉक्स में होंगे। तो टोटल केस कितने हैं, चौसठ में से माइनस कर देते हैं जिनमें सेम वाला हो, क्योंकि अपने को नोट सेम निकालना है, तो सेम वाला माइनस कर दो, कितना है, साठ। साठ ऐसे केस बनेंगे जिसके अंदर लेटर बॉक्स जो है सेम लेटर बॉक्स में नहीं होंगे। ठीक है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन छत्तीस number question, what is the number of way that four boys and three girls can be seated so that boys and girls are alternate. जब भी ऐसा क्वेश्चन आए, मैंने आपको बताया था कि बॉयज और गर्ल्स उसने अल्टरनेट बोला है, तो बॉयज कितने हैं, फोर, तो फोर फैक्टोरियल मल्टीप्लाई में गर्ल्स कितनी है, थ्री, तो थ्री फैक्टोरियल, तो ये आपका आंसर आ जाएगा फोर फैक्टोरियल इंटू में थ्री फैक्टोरियल, चौबीस गुना में छह, तो कितना होता है, एक सौ चौवालीस। ऑप्शन डी आपका correct answer. Next question thirty eight number question, seven points out of twelve are in the same straight line. Total points कितने हैं, बारह, बारह में से पी पॉइंट मतलब सात पॉइंट कोलिनियर पॉइंट है क्योंकि एक ही लाइन पे लाई करते हैं। Then the number of triangle, number of triangle का फॉर्मूला बताना है, तो नंबर ऑफ ट्राइंगल का फॉर्मूला क्या होता है भाई, एन सी थ्री, लेकिन अगर उसमें से पी पॉइंट कोलिनियर हो तो माइनस में पी सी थ्री। तो एन मतलब टोटल पॉइंट कितने हैं, ट्वेल्व, सी थ्री में से माइनस कर देंगे सेवन सी थ्री, तो ये आपके पास टोटल ट्राइंगल आ जाएंगे। क्लियर, इसकी वैल्यू तो निकाल सकते हो यार। Next question, question number thirty nine, what is is equal to, आपको बताना है कि ये जो है इनमें से किसके इक्वल रहेगा। ओके नो प्रॉब्लम। तो देखो सबसे पहला काम कि n प्लस टू है ना, n प्लस टू को मैं लिख सकता हूं n प्लस टू इंटू में n प्लस वन के साथ फैक्टोरियल चल जाएगा, इसमें से एक कम करेंगे n के साथ चला जाएगा और इसमें से एक कम करेंगे n माइनस वन फैक्टोरियल के साथ चला जाएगा।
प्लस में है एन प्लस वन इंटू में एन माइनस वन का फैक्टोरियल, और डिवाइड में देखो n plus one into n minus one का फैक्टोरियल है, तो n plus one into n minus one का फैक्टोरियल एक बार इसके डिवाइड में लिख देता हूँ, n plus one into n minus one का फैक्टोरियल एक बार इसके डिवाइड में, ये इससे कैंसिल, ये इससे कैंसिल, और ये तो कैंसिल हो ही गए। अब n की इधर प्रोडक्ट करेंगे तो एन स्क्वायर प्लस में टू एन आएगा और ये प्लस में क्या आ जाएगा वन, जिसको मैं लिख सकता हूँ एन प्लस वन का होल स्क्वायर। तो ये एक क्या बन गया, परफेक्ट स्क्वायर बन गया। ऑल राइट, चलते हैं आगे। क्या क्वेश्चन है यार manjul tyagi, कितने आसान आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 40 की बारी आई। ये कहता है कि 18 football teams taken take a part in a national championship and every team meets the same opponent twice. How many match are played during this championship? ठीक है, हर टीम जो है वो दूसरी टीम से दो बार, अ, जो है मैच खेलती है। तो सबसे पहले एक चीज मैं आपको बताता हूँ, सिंपल सा क्वेश्चन है भाई। देखो टोटल टीम कितनी है, टोटल टीम है 18। अब मैच खेलने के लिए कम से कम दो टीम तो चाहिए, दो टीम होगी तभी तो एक मैच होगा ना। तो 18 में से मेरे को दो टीम तो सेलेक्ट करनी है, ओके। और हर टीम का इसने बोला है कि अपोनेंट टीम के साथ ट्वाइस, मतलब दो बार मैच हुआ है, तो इसका ट्वाइस कर दो। पहले मैंने 18 में से दो टीम सेलेक्ट की, मान लो कोई भी दो टीम सेलेक्ट कर ली, एक बार ए सेलेक्ट कर लिया, एक बार बी। अब ए का है ना बी के साथ दो बार मैच हुआ है, तो ए का बी के साथ दो बार मैच हुआ है, तो पहले मैंने क्या किया, 18 में से दो सी टीम सेलेक्ट कर ली, उसका ट्वाइस कर दिया, क्योंकि हर टीम का दो बार मैच हो रहा है, तो सिंपल है ना। तो 2 इंटू में एटीन सी टू, अठारह सी टू की वैल्यू निकाल लेंगे, तो ये आएगी 18 गुना में 17 डिवाइड बाय 2 इंटू 1, तो ये कैंसिल होके 9 आ जाएगा। इनकी प्रोडक्ट कर लो, 18 गुना में 17, तो ये हो जाएगा 18 गुना में 17 306, 306 हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सिंपल सा क्वेश्चन है। आगे चलते हैं, देखते हैं क्या कहता है क्वेश्चन नंबर 41। ये कहता है कि how many arrangement can be made out of the letter of the word mother taken 4 at a time so that each arrangement contain letter M। देखो सबसे पहले अपने को 4 लेटर का वर्ड बनाना है। कितने लेटर का? 4 वर्ड का, ठीक है ना, क्योंकि इसने बोला है कि इस वर्ड में से 4 लेटर ही आप सेलेक्ट करने हैं, तो एम हर लेटर में होना चाहिए, हर वर्ड के अंदर होना चाहिए, ठीक है ना। तो एम को फिक्स कर देता हूं यहां। अब एम तो फिक्स हो गया अपनी जगह, अब पीछे क्या बचे, 1 2 3 4 5, तो पीछे बचे 5, 5 में से मेरे को खाली कितनी जगह है, 3, तो मतलब 5 में से कोई भी 3 सिलेक्ट करने हैं, तो फाइव सी थ्री लगा।
मल्टीप्लाई में मैंने आपको बताया था कि जब भी आपको वर्ड बनाने हो तो जरूरी नहीं है कि एम यहीं पे हो सकता है, हो सकता है एम यहाँ पे हो सकता है एम यहाँ पे हो सकता है एम यहाँ पे हो। जो भी मैं चार लेटर सेलेक्ट करता हूं, मान लो एम ओ टी एच ले लिया मैंने, अब इन चारों को भी तो अरेंज कर सकता हूं, टी ओ एच एम, ऐसे एक और वर्ड बना सकता हूं। तो चार लेटर को कितने तरीके से अरेंज कर सकता हूं, फोर फैक्टोरियल तरीके से। तो ये अपना आंसर है। तो फाइव इंटू ये आ जाएगा मेरा फोर इंटू ये three divide by three into two into one, factorial value twenty four. तो ये थ्री से थ्री कैंसिल, ये इससे कैंसिल टू, और दो सौ चालीस मेरा ये करेक्ट आंसर देकर चला गया। ऑप्शन ए मेरा आंसर आ गया, ठीक है ना। तो पहले मैंने तीन लेटर सेलेक्ट किए थे, कितने में से, पीछे पांच में से, क्योंकि एम तो है जो ऑलवेज इंक्लूड रहेगा। फिर अरेंजमेंट भी करी है हम लोगों ने, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन जो अभी हमने किया था क्वेश्चन नंबर थर्टी वन सेम आ गया ना, कि एक पॉलीगॉन है जिसमें चौपन डायगोनल है, how many side it does. तो एन एन माइनस में थ्री डिवाइड बाय टू की वैल्यू फिफ्टी फोर, तो ये आ जाएगा एन एन माइनस में three is equal to eight one zero, मतलब एक सौ आठ हो गया। तो एन की वैल्यू देख लो कौन सा ऑप्शन इसको सेटिस्फाई करता है, वही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। बारह में एक सौ आठ होता है ना, ऑप्शन सी इसको सेटिस्फाई करे। फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन मेरे भाई, ये कहता है a team consist of three man, three women and three children, ठीक है। They have stand in line such that the men stand together, women stands together and the children stand together. In how many way the different can be this can be done. देखो this can be done इसने बताया। देखो तीन अलग अलग मैन है, मैं एम वन, एम टू और एम थ्री लिख लेता हूँ। तीन वुमेन है, W one, W two, W three, और तीन children C one, C two, C three. तीनों एक ही सर्कल में, मतलब ये भी एक साथ है, एक सर्कल में बंद कर दिया, टुगेदर, ये भी एक साथ है, टुगेदर हो गए, ये भी एक साथ है, टुगेदर। अब देखो केस पता है क्या बनता है, देखो पहले हो सकता है तीनों की तीनों वुमेन हो, फिर चिल्ड्रन हो, फिर आपके मैन खड़े हो, एक केस तो ये हो सकता है पहले सारे के सारे मैन, फिर चिल्ड्रन, फिर वुमेन, एक केस ये। फिर हो सकता है वुमेन हो, फिर मैन हो, फिर चिल्ड्रन हो। तो ऐसे ऐसे टोटल कितने केस बनेंगे, देखो कितना केस बने, कितने सर्कल बने, एक, दो और तीन, तो टोटल थ्री फैक्टोरियल मतलब छह केस बनेंगे ऐसे। तो इसके लिए तो छह लगा दो मल्टीप्लाई में। अब देखो ये मैन भी तो एक दूसरे के आगे पीछे हो सकते हैं, हो सकता है पहले एम टू हो, फिर एम थ्री हो, फिर एम वन हो। तीन मैन है तो तीन मैन को इनको कितने तरीके से अरेंज कर सकता हूँ, थ्री फैक्टोरियल। सिमिलरली इनके के लिए भी थ्री फैक्टोरियल, सिमिलरली इनके लिए भी थ्री फैक्टोरियल, क्योंकि वो तीन तीन है। अब इसकी मल्टीप्लाई कर दो, छह गुना में छह गुना में छह गुना में छह, छत्तीस का स्क्वायर देख लो कितना होता है, बारह सौ छियानवे होता है। ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। चलते हैं आगे। ये कहता है टेलीफोन डायल हैज टेन होल्स, ठीक है, on rotating the dial how many different telephone number each consisting of seven digits can be dialed if repetition are permitted, मतलब रिपीटिशन आपको अगर अलाउड है तो, ठीक है। देखो एक टेलीफोन डायल्स के अंदर दस होल है। वो जो पहले टेलीफोन होता है, फिल्मों में देखा होगा आप लोगों ने, पुरानी जो फिल्में होती हैं उसके अंदर ऐसे टर्न, फिर उंगली लगा के फिर घुमाते हैं टर्न, फिर घुमाते हैं टर्न, ऐसे करके उसने कहा, क्या कहा उसने कि उसके अंदर टेन होल्स है और सेवन डिजिट का टेलीफोन नंबर है। सिंपल सा क्वेश्चन है, कितने डिजिट का, सेवन डिजिट का। देखो सिंपल है, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात डिजिट का हो गया। अब टेलीफोन नंबर देखो कॉमन सेंस है कि वो जीरो से भी स्टार्ट हो सकता है, होता है ना, आप लोग जीरो लगाते हैं ना टेलीफोन में नंबर में आके, तो वो ऐसा थोड़ी ना है कि वो जीरो लगाने से गलत हो जाता है, नहीं। तो टेलीफोन नंबर आपका जीरो से भी स्टार्ट हो सकता है। तो टेन होल, अब देखो क्या zero one two three four five six seven eight और नाइन ये डिजिट होंगी। रिपीटेशन अपने को अलाउड है। तो देखो फर्स्ट जो नंबर है यहाँ पे, इन दस में से कोई भी नंबर यहाँ आ सकता है, जीरो भी, वन भी, टू भी, थ्री भी, four five six seven eight nine, ठीक है ना। तो इसके लिए कितनी चॉइस, टेन, इसके लिए भी टेन चॉइस, इसके लिए भी टेन, इसके लिए भी टेन, इसके लिए भी टेन, इसके लिए भी टेन और इसके लिए भी टेन रहेगी, क्योंकि रिपीटिशन हमें अलाउड है। तो टोटल कितने बनेंगे, टेन की पावर सेवन बनेंगे। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑलराइट, चलते हैं आगे की तरफ। फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन, ये कहते हैं how many way can a bowler take four wicket in a single six ball over. ठीक है, single six ball over, simple है मेरे भाई। देखो छह बॉल है, चार आपको विकेट लेनी है। हो सकता है पहले पे आ जाए, हो सकता है दूसरी पे आ जाए, हो सकता है तीसरे पे, हो सकता है फोर्थ पे, फिफ्थ पे, सिक्स्थ पे, सेवन्थ पे। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आए, बॉल कितनी है, छह बॉल, छह में से चार कितने लेनी है, विकेट। इसका मतलब चार बॉल ऐसी होंगी जिन पे विकेट आएंगी, छह में से चार, तो मतलब छह में से चार, छह में से चार का मतलब होता है कॉम्बिनेशन सिलेक्शन। तो छह में से चार बॉल सेलेक्ट करनी है जिन पे विकेट आएगी, तो सिक्स सी फोर, सिंपल, ठीक है। तो सिक्स सी फोर की वैल्यू कितनी, six factorial, four factorial into two factorial. तो इसकी वैल्यू आप निकाल लो, तो ये हो जाएगा six into five divide by two, तो ये हो जाएगा थ्री पे गया, पांच तीन पंद्रह, सिंपल, ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा।
Next question 47, sorry 46, what is the maximum number of straight line that can be drawn with any four point, चार पॉइंट है, in a plane such that each line contain at least two of these point. अब एक प्लेन है जिसके अंदर क्या है मेरे भैया, क्या है मेरे भाई, कितने पॉइंट्स हैं, चार पॉइंट है। नंबर ऑफ क्या पूछा है इसने, स्ट्रेट लाइन पूछा है। आप सभी को पता है स्ट्रेट लाइन का फॉर्मूला क्या होता है, N C two, N C two, तो फोर सी टू लगा दो, फोर इंटू में three divide by two into में वन, तो ये कैंसिल हो गया टू, तो छह आएगा। तो मैक्सिमम वो छह स्ट्रेट लाइन जो है बना सकता है। Next question, question number 47, what is the number of signals that can be sent by six flag different color taking one or more at a time? देखो मेरे भाई, इस क्वेश्चन को आप दो तरीके से कर सकते हो। एक तो सिंपल सा तरीका है, देखो इसने बोला कि what is the number of signal that can be sent by six flag of different color taking one or more at a time. या तो मैं एक यूज कर सकता हूं या एक से ज्यादा यूज कर सकता हूं एक टाइम के ऊपर। ओके, तो पहले यह है कि एक फ्लैग से मैं टोटल छह सिग्नल बना सकता हूं, क्योंकि छह फ्लैग है ना अलग अलग कलर के, जैसे एक रेड, एक व्हाइट, एक ब्लैक, एक ब्लू, एक येलो। तो पहले मैंने रेड दिखाया, एक केस बना एक कलर का, दूसरा हो सकता है मैंने एक येलो दिखाया, तो छह अलग अलग है, तो हो सकता है कि पहले केस में छह बनेंगे, फिर दूसरे में हो सकता है छह में से कोई भी दो यूज करूं, हो सकता है तीसरा छह में से तीन यूज करूं, नेक्स्ट छह में से चार यूज करूं, नेक्स्ट छह में से पांच यूज करूं और नेक्स्ट छह में से छह यूज करूं। ठीक है ना, तो ये केस बनेंगे। अब उनको आप ऐड कर दो, मतलब कि पहला केस कि छह में से कोई एक सेलेक्ट करूं, दूसरा छह में से दो सेलेक्ट करूं, तीसरा छह में से तीन सेलेक्ट करूं, नेक्स्ट छह में से चार सेलेक्ट करूं, छह में से पांच सेलेक्ट करूं, नेक्स्ट छह में से छह सेलेक्ट करूं। अब मैं इसमें क्या करता हूँ, six zero C zero add कर देता हूँ और सिक्स सी जीरो माइनस कर देता हूँ। अब ये किसका फॉर्मूला क्या होता है, टू की पावर एन, मतलब टू की पावर सिक्स आएगा, माइनस में सिक्स सी जीरो की वैल्यू वन होती है, टू की पावर सिक्स माइनस में वन, तो ये चौसठ माइनस वन कितना हो गया, तिरसठ। Option B correct answer. Uh, 48 number question, in how many way a committee consists 3 men and 2 women from 7 men and 5 women. Simple है यार, सात मैन है जिसमें से तीन मैन आपको सिलेक्ट करने हैं, तो सेवन सी थ्री मल्टीप्लाई में पांच वुमेन है, दो वुमेन चाहिए आपको, फाइव सी टू, तो seven C three multi five C two कर दो, बस आंसर आ जाए।
Next question 49 number question, the number of way in which five boys and six five girls can be sit in a ring. Ring में करना है तो टोटल कितने हैं भैया? पाँच बॉय और पाँच गर्ल है, मतलब टोटल है टेन पीपल। और रिंग में उनको क्या करना है? बिठाना है। तो आपको पता है जब सर्कल में बिठाते हैं, मतलब जब सर्कल में जो साइक्लिक PERMUTATION होती है, PERMUTATION होती है, जब सर्कल में किसी भी नंबर को किसी भी ऑब्जेक्ट को अरेंज करते हैं तो फॉर्मूला होता है एन माइनस वन फैक्टोरियल। तो एन मतलब टेन माइनस वन फैक्टोरियल, तो नाइन फैक्टोरियल इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। जब एन डिफरेंट ऑब्जेक्ट हो और उनको अगर आपको सर्कल में बिठाना हो तो एन माइनस वन फैक्टोरियल आपका आंसर होता है। अब बारी आई नेक्स्ट फिफ्टी नंबर क्वेश्चन की। ये कहता है the number of word that can be formed from the letter of the word this when the vowels are never separated. Vowels आपके नेवर सेपरेटेड होने चाहिए, मतलब क्या, वोवल्स आपके दूर नहीं होने चाहिए, नेवर सेपरेटेड मतलब एक साथ होने चाहिए भाई। अब उसने उल्टा लिख दिया, एक तो नेवर सेपरेटेड बोल दूँ या मैं बोल दूँ टुगेदर, मीनिंग एक ही है, नेवर सेपरेटेड नहीं है मतलब सेपरेट ही नहीं है, मतलब टुगेदर है। तो वोवल्स आपके टुगेदर होने चाहिए। तो वोवल्स आप लिख लो ना, आई है, ए है, फिर एक बार ए और आ गया, फिर एक बार ए और आ गया, चार ही वोवल है इसमें तो, तो इनको चारों को एक सर्कल में बंद कर लो, कर लिया एक सर्कल में बंद, पीछे बचा एन बचा, डी बचा, आर बचा, पी बचा, आर बचा, एस बचा, टी बचा, एच बचा। काउंट करो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और सर्कल को एक मान के चलो नौ, टोटल कितने हैं नौ, तो लगा दो नाइन फैक्टोरियल। डिवाइड में देखो सर्कल के बाहर कोई रिपीट हो रहा है क्या, आर देखो दो बार रिपीट हो रहा है, तो divide by two factorial. Multiply में सर्कल के अंदर कितने हैं एक दो तीन चार, तो फोर फैक्टोरियल। डिवाइड बाय सर्कल के अंदर कोई रिपीट हो रहा है क्या, ए तीन बार रिपीट हो रहा है, तो डिवाइड बाय थ्री फैक्टोरियल। ठीक है, ये आपका आंसर आ गया। इसको सिंप्लीफाई करना आपका काम है, मल्टीप्लाई करके निकालना आपका काम है, यही आंसर है। तो इस टाइप का क्वेश्चन मैंने आपको करवाया था कंसेप्ट में कि ऐसे करना होता है, ठीक है। तो बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी मेरे प्यारे, बहुत ही आसानी से ये हमारा क्वेश्चन हो गया है ना। चलो, तो ये था लेवल वन का हमारा लास्ट क्वेश्चन। मतलब जो manjul tyagi की बुक है PERMUTATION and COMBINATION जो चैप्टर है उसमें दो हर चैप्टर में आपको पता है डबल लेवल के क्वेश्चन है। तो लेवल वन हमारा कंप्लीट हो गया, नेक्स्ट मैं आप लोगों को लेवल टू करवाऊँगा, ठीक है। उसकी क्लास भी कल आपको तीन बजे हमारे इसी चैनल पे मिल जाएगी, ठीक है ना, थ्री पी एम हमारे क्लास आपको मिल जाएगी, ऑलराइट, ठीक है।
लेवल टू के उसके अंदर क्वेश्चन हम कर लेंगे। तो वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और मेरे भाई यार जय हिंद तो जरूर कमेंट करना यार कमेंट बॉक्स में, शाबाश। कमेंट बॉक्स में सभी बच्चे जय हिंद कमेंट कर दीजिएगा। और जो भी न्यू है जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना मेरे भाई, ठीक है। साथ में बेल आइकन दबा लेना ताकि जो भी वीडियो मेरी आए उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।